ओम शांति। आज 31 मई 2017 बाप दादा के उन मधुर महावाक्यों पर जिनको हमने आज अपनी क्लास में सुना है, आइए अब हम मनन और चिंतन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, श्रीमत पर पवित्र बनो तो धर्मराज की सजाओं से छूट जाएंगे। हीरे जैसा बनना है तो ज्ञान अमृत पियो, विष को छोड़ो।
बाबा हमेशा कहते थे, अमृत छोड़ विष काहे को खाए।
विष काहे को खाए।
कि जब तुमको ज्ञान अमृत मिल रहा है तो नेचुरली तुम्हें ज्ञान अमृत धारण करना चाहिए। दुनिया को तो ज्ञान अमृत का पता ही नहीं है। इस वो विषय सागर में बाबा कहता गोते खा रहे हैं, तुम्हारा फर्ज बनता है उनको भी विषय सागर से निकाल करके उनको ज्ञान अमृत का पान कराओ।
प्रश्न जो पूछा गया है वह सतयुगी पद का आधार किस बात पर है?
हम्म, हम्म, हम्म। ये बिल्कुल सॉलिड प्रश्न है और इसका सॉलिड ही बाबा ने उत्तर दिया है।
हम्म, वो है पवित्रता।
आप पढ़ के सुना। हाँ।
तुम्हें याद में रहे पवित्र जरूर बनना है।
हम्म,
पवित्र बनने से ही सदगति होगी।
हम्म,
जो पवित्र नहीं बनते वे सजा खाकर अपने धर्म में चले आते हैं।
हम्म,
तुम बल घर में रहो परंतु किसी देहधारी को याद नहीं करो।
हम्म।
पवित्र रहो तो ऊंच पद मिल जाएगा।
तो बाबा ने इसमें पहले तो आधार बताया है पवित्रता, फिर पवित्र बनने का तरीका बताया है कि बाप को याद करो, किसी देहधारी को याद नहीं करो। अगर पवित्र नहीं बने तो फिर तुमको सजाएं खाकर अपने अपने सेक्शन में चले जाओगे, लेकिन तुम्हें वो सतयुग का सदगति का वर्षा नहीं मिलेगा। शांति मिलेगी, सुख नहीं मिलेगा।
बाबा जो कहते हैं देहधारी को याद नहीं करो, देहधारी को याद करना किसे कहा जाता है?
यानी परमात्मा को याद ना करेंगे तो किसको याद करेंगे? तो नेचुरली स्वयं को भी देह मानेंगे और साथ जितने भी आत्माएं संबंध में आते हैं उनको शरीर मानेंगे, और शरीर का भान ही अभिमान का और अन्य विकारों का मूल कारण है। तो फिर तुम निर्विकारी तो नहीं बन सकते ना। जितना समय देह भान में रहोगे, देहधारियों को याद करोगे, तो पतितपना छूटेगा भी नहीं, और चाहते ना चाहते कोई ना कोई देह भान के वश पाप होता ही रहेगा। इसलिए भगवान ने कहा है, जब कहते हैं मेरा तो शिव बाबा एक, दूसरा ना कोई। अब दूसरा ना कोई में क्या आता है? देह और देह के संबंध। तो पहले तो स्वयं को देह देखतेंगे, तभी दूसरे को देहधारी देखेंगे। तो इसलिए भगवान कहता है पहले देहधारियों को देख रहे हो, इसका मतलब यह स्वयं को भी देह मान रहे हो, और स्वयं को देह मान रहे हो तो आत्मा नहीं मान रहे हो, तो परमात्मा से योग लग नहीं सकता। ज़्यादा से ज़्यादा समय बाबा कहता है स्वयं को आत्मा मान के,
लेकिन नॉर्मल रूटीन में जब कारोबार में है तो वो बात अलग है।
नहीं, कॉन्शियसनेस आत्मा की रखनी है। कारोबार तो दुनिया भी कर रही है, उनमें और ब्राह्मणों में क्या फ़र्क है? वो शरीरों को देखकर, शारीरिक संबंधों को देख के कारोबार कर रहे हैं। हम अपने को भी आत्मा मानकर अपने शरीर को भी मेहमान समझकर कर रहे हैं। फर्क तो है ना। सारा समय अपने इसी देह को याद करता रहे, जो कलयुगी, कलयुग के अंत की तमो प्रधान देह है, और वो सुदर्शन चक्र घुमाए ही नहीं कि सतयुग में मेरा कितना सतो प्रधान शरीर था, कितने जन्म मेरे फर्स्ट क्लास सतो प्रधान रहे, फिर त्रेता में मेरे बारह सतोगुणी शरीर थे। ये चक्कर घुमाएगा नहीं, फिर तो इसी देह के इर्द गिर्द घूमेगा ना। इसलिए बाबा कहता अपना चक्कर घुमाओगे तो इस देह का भान भी खत्म होगा। इसीलिए कहता है सुदर्शन चक्रधारी बनो।
बाबा कहते हैं तुम बच्चे जानते हो ये सच्चा सच्चा युद्ध का मैदान है।
हम्म,
गीता में भगवान कहते काम महाशत्रु हैं, उन पर जीत पहनो, सो तो पहनते नहीं, जिस कारण शोक वाटिका में।
हम्म, हम्म। हाँ, तो बाबा कहता है वैद्य दवाई देगा वो करेंगे नहीं तो बीमारी तो बीमारी रहेगी। अगर तुम्हें शोक से दूर होना है, शांत स्वरूप बनना है और सदा खुश रहना है, तो बाबा कहता है काम विकार को छोड़ो। काम विकार की जड़ देह अभिमान है, देह अभिमान को छोड़ो, तभी तो पावन बनेंगे। पावन बनेंगे तो सदा खुश रहेंगे।
बाबा ने हम बच्चों को कहा है कि कई लोग सोचते हैं कि हमारे पास धन है तो हम स्वर्ग में बैठे हैं।
हम्म,
बाप कहते ये सब गरीब बन जाते हैं, क्योंकि विनाश होना, विनाश होना तो अच्छा है ना, हम फिर मुक्ति धाम में चले जाएंगे, तो इसमें तो खुश होना चाहिए।
हम्म। हाँ, बाबा कहता है कि कईयों को नशा रहता है, दुनिया में कुछ भी हो, हमारे पास तो धन है।
हम्म।
कह, बाबा कहता है उनको पता ही नहीं कि विनाश होना है, विनाश में तो धनवान का धन भी चला जाएगा। बाबा हमेशा कहते हैं ना, किसी की दबी रही धूल में किसी की आग जलाए, किसी की चोर ले जाए, किसी की राजा खाए, ये विनाश के टाइम की तो बात है। तो गरीब तो होना ही है। तो बाबा कहता है विनाश नहीं होगा तो पुरानी दुनिया ख़त्म नहीं होगी, ये तो अच्छी चीज़ है ना कि दुख की दुनिया का विनाश हो, तुम शांति धाम में चले जाओ।
बाबा ने हम बच्चों को रॉयल योग सिखाया, राजयोग, और उसमें बाबा कहते हैं कि मैं तुम्हारा घर बार नहीं छुड़ाता हूँ, घर में रहो लेकिन विकार में मत जाओ और कोई भी देहधारी को याद नहीं करो।
हम्म, हाँ,
इस समय सब पतित हैं, सतयुग में पावन देवता थे।
हाँ। बाबा कहते हैं पतित देहधारियों के साथ व्यवहार करोगे, लेन देन करोगे, संबंध जोड़ोगे तो पतित ही बनोगे। आज आपके पतित माता पिता, उनकी फर्स्ट इच्छा क्या रहती है कि हम अपनी संतान की शादी कर दें, यही रहती है ना। तो अब शादी करने से वो भोगी बन जाते हैं। वो कन्या जो शादी से पहले पूजी जाती है उसको वो भोग में धकेल देते हैं। आज की कन्याएं देखो ससुराल जाके कन्याओं का क्या हाल है। आज हर एक कन्या एक ऐसे, अ, सोशल बंधन में और सामाजिक बंधन में जिसको कानूनी रूप भी दे दिए गए हैं, ऐसे बन जाते कि सारी ज़िंदगी वो दुख उठाती है। तो आज आप देखें बहुत सारे एजुकेटेड कन्याएं शादी नहीं करना चाहती, वो कहती है कम से कम हम इंडिपेंडेंट तो हैं। ये हाल हो गया। और पहले ही जाके पतित बनते हैं। हैं, जो कन्या पूजी जाती थी वो घूंघट निकाल के हर एक के पाँव छूती फिरती है। तो बाबा कहते हैं पतित से संबंध रखोगे, अगर मुझ परम पिता से संबंध रखोगे तो मैं तुम्हारा वो हथियाला हटा करके तुम्हारा ज्ञान का हथियाला बांधूंगा। तो किसी भी रूप से, चाहे धन के हिसाब से, चाहे व्यवहार के हिसाब से, संबंध के हिसाब से, देहधारियों से रखोगे, क्योंकि कलयुगी सभी देहधारी पतित है ना। इसलिए बाबा कहता है इसको शूद्रालय कहा गया है। लोग तो कहते हैं ना जो सफाई करता है, जमादार है, वो शूद्र है, वो तो गवर्नमेंट ने अच्छा किया हटा। जिसके अंदर पांच विकार हैं वो शूद्र है। और ये कलयुग के अंदर सभी में पांच विकार हैं, तो चाहे इसमें कास्ट का कोई ब्राह्मण हो, चैटर्जी हो, बैनर्जी हो, है ये शूद्रालय। अब शूद्र को आप छुएंगे तो क्या होगा? उसको तो छूने से भी आपके अंदर पतितपना आ जाता है। शूद्र को देखते ही मन मलिन हो जाता है। आप कहीं गंदगी देखेंगे तो आपके मन के अंदर थोड़ी देर के लिए घिनौन आएगी ना। इस नज़र से इस दुनिया को देखो।
इसलिए बाबा कहता है मेरे को याद करो।
तब बाबा कहते हैं तुम सब पार्वतियां हो, तुमको मैं अमरनाथ अमर कथा सुना रहा हूँ, अमरपुरी का मालिक बनाने के लिए।
हम्म। हाँ। हम्म।
अब अमरनाथ बाप को याद करो, याद से ही तुम्हारे विक्रम विनाश होंगे।
हम्म।
बाकी शिव शंकर पार्वती कोई पहाड़ों पर नहीं बैठे हैं, वो सब भक्ति मार्ग के धक्के हैं।
हम्म। वो तो कहानियां हैं, हाँ। लेकिन बाबा ने ज्ञान सुनाया था। अमरनाथ ने आत्माओं रूपी पार्वतियों को अमर कथा सुनाई थी, उसका बाबा सही समय और रहस्य बता रहे हैं।
तो पार्वतियां हम आत्माएं हैं और अमरनाथ शिव बाबा है।
हम्म। हम्म।
बाबा ने कहा यह है ईश्वरी गवर्नमेंट।
हम्म।
अगर मेरी मत पर पवित्र नहीं बने तो धर्मराज द्वारा बहुत कड़ी सजा खानी पड़ेगी।
हम्म।
जन्म जन्मांतर के जो पाप किए हैं उन सब की सजा खाकर हिसाब किताब चुकतू करना होगा।
हम्म।
या तो योग बल से विकर्मों को भस्म करना होगा या फिर बहुत कड़ी सजा खानी पड़ेगी।
हम्म। बाबा कहते हैं चुन लो, अगर मेरे साथ योग लगाना है तो बाकी सबको बुद्धि से भूलकर मेरे साथ योग लगाओ। तुम्हारे अनेक जन्मों के भी कर्म हैं, एक जन्म के नहीं हैं, बल्कि आप देखेंगे द्वापर के बाद आयु कम हो जाती तो जन्म ज़्यादा हो जाते हैं। कहाँ सतयुग में केवल आठ जन्म, त्रेता में बारह जन्म और द्वापर में इक्कीस जन्म, कलयुग में बयालीस जन्म, तिरसठ जन्मों का बोझ किसी के ऊपर चढ़ा हुआ हो और थोड़े से टाइम में उसको उसने चुकतू करना हो तो बजाय बगैर योग अग्नि से भगवान के लव में लीन होकर जो निकलती है अग्नि, उसके नहीं करोगे तो बोझ तो चढ़ा रहेगा। इसलिए बाबा कहता है बहुत सारी आत्माओं पर तो बोझ चढ़ा ही रहता है, थोड़ी या बहुत सजा खा के जाते हैं, तुमको चांस है जितना कोई कर ले।
हम्म। ईश्वरी गवर्नमेंट जो बाबा ने कहा और धर्मराज की बात कही, इसको आप थोड़ा स्पष्ट करें।
हाँ। हम्म, हम्म। जैसे संसार की गवर्नमेंट होती है, अब संसार की गवर्नमेंट में भी तो कोर्ट रखते हैं ना, जस्टिस रखते हैं ना, जो बहुत बड़े अपराधी होते हैं उनके उनको वहाँ ले जाया जाता है, फिर वो लिखते हैं पनिशमेंट और फिर जाके उनको जेल इत्यादि, जेल भी कई प्रकार की होती है, चक्की पीसने वाली भी जेल होती है, तो सारी उनकी आज़ादी ख़त्म होकर वहाँ वो कैदी रहते हैं। तो बाबा कहते हैं यहाँ तो तुमने रावण ने तुम्हें अपनी शोक वाटिका में डाल रखा, अब मेरी गवर्नमेंट आई है तो तुम रावण के राज्य से छूट कर तुम अगर ये नहीं करोगे तो फिर तुम्हें जो कर, कर्मों का हिसाब है वो धर्मराज दे, देगा और तुम्हें सज़ा खानी पड़ेगी। तो दोनों गवर्नमेंट का बाबा ने मुकाबला किया। इस गवर्नमेंट में भी तो लॉ है ना,
बाबा सफल करने के विषय में समझा रहे हैं कि बच्चे, तुम बच्चों को जब समझ मिली है कि अभी ये समय है सफल करने का, तो बाबा कहते हैं ये गायन है, किसी की दबी रहेगी धूल में, सोना आदि जमीन में दीवारों में छिपाते हैं, अचानक मरेंगे तो सब कुछ वहाँ का वहीं रह जाएगा, विनाश तो होना ही है।
हम्म। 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 हम्म।
अर्थक्वेक आदि जब होती है तो चोर लोग भी बहुत निकल पड़ते हैं। अब धनी बाप आया है तुमको अपना बनाकर विश्व का मालिक बनाने के लिए।
बाबा कहता है ऐसे ना हो तुम्हारा पड़े का धरे का धरा ही रह जाए और तुम उसको सफल नहीं कर पाओ। अपने हाथ से कोई व्यक्ति सफल करता उसी का सफल गिना जाता है ना। कोई व्यक्ति मरने वाला होता उसको भी क्या, उसको क्या कहते हैं, उसके हाथ में देते हैं, अपने हाथ से दान पुण्य कर दो, तेरा भाग्य बन जाए। तेरे प्राण में निकल गए उसके बाद तो जो जिसको ले जाना ले जाएगा। बाबा कहता है कईयों ने अपना धन इत्यादि दीवारों में चुना होता है, एक अज्ञात जगह छुपाया होता है। अगर अर्थक्वेक आ गया, विनाश का हो गया तो वहीं पड़ा रहेगा, सफल तो नहीं हुआ ना। इसलिए भगवान कहता है जब तुमको पता है तो सफल कर लो, तुम्हारा भविष्य बन जाएगा।
और बाबा ने आज इंद्र सभा की बात कही है कि बाबा की सभा में कोई भी अपवित्र आत्मा नहीं आ सकती, और अगर आती है तो बाबा कहते उसकी फिर बहुत कड़ी सजा है।
हम्म। हम्म।
इंद्र सभा की बात जो बाबा कहते हैं उसको एक्सप्लेन करते हुए आप इसका स्पष्टीकरण देंगे।
हम्म। एक कथा आती है कि इंद्र सभा में देवता ही आते थे, पावन देवता ही आते थे, उसमें धरती के मानव यानी नहीं आते थे। तो एक परी थी, थी वो इंद्र सभा की, वो एक मानव को इंद्र सभा में ले आई। तो जो ही वो मानव वहाँ पहुँचा धरती वाला, तो सबको मनुष्य गंध आने लगी। देवताओं की सभा में मनुष्य गंध आएगी, जैसे कि वेजिटेरियन लोग बैठे हों, कोई मांसाहारी आ जाए तो उसको मांस की गंध आती है ना, कहते हैं कौन आ गया।
हम्म, हम्म, हम्म,
यहाँ तक कि जो बी के प्याज नहीं खाते, हमारी सभा में कोई प्याज खाने वाला भी आ जाए तो बहुत अजीब तरह की गंध आती है, उसको तो बेचारे को नहीं आती। तो फिर क्या हुआ कि परी को भी निकाल दिया गया और उसको भी ऐसा भेज दिया गया वापस। तो इसका भाव अर्थ ये है कि जो व्यक्ति बॉडी कॉन्शियस है, वो सोल कॉन्शियस तो नहीं है, फरिश्ता तो नहीं है। वो अपने बॉडी कॉन्शियस के विकारी संस्कार लेकर कोई व्यक्ति आके ईश्वरी सभा में बैठ जाए तो नेचुरली वो वहाँ फिट नहीं होता। वो क्या करेगा, अपने अशुद्ध वाइब्रेशन फैलाएगा।
हम्म।
आप देखिए कभी आ जाते हैं ऐसे लोग, कभी इधर देखते हैं कभी उधर देखते हैं, ख़ास तौर पर बहनों की ओर देखते हैं, जैसी दृष्टि तो पता लगता है स्टेज पर बैठे हुए कोई ये व्यक्ति अजीब तरह का है। तो अपना भी नुकसान करते हैं, उनको तो कुछ प्राप्ति होती नहीं, और सभा का वातावरण खराब करते हैं। तो जो ऐसे लोगों को लाता है, क्योंकि हमारे यहाँ सिस्टम है कि माउंट आबू जाना तो दूर की बात है, लेकिन सेंटर पर भी क्लास में भी लाना मना है कि ऐसे व्यक्ति को पहले अलग से बैठ के समझाया जाता है, उसको कोर्स कराया जाता है। जब वो उस धारणा के रास्ते पे लगता है तब उसको क्लास में परमिशन दी जाती है। तो कई शॉर्टकट करते हैं, ऐसी ब्राह्मणियाँ भी होती हैं, किसी को सीधा ही माउंट आबू ले गई, आप सागर में कोई तैरना भी नहीं जानता उसको ले जाओगे तो डूबेगा ही ना। वो आप देखेंगे वहाँ से आकर वो पथरा जाते हैं, जैसे कहते हैं ना कि मधुबन में जो बंसरी बजती थी उसको कोई देख के आए तो गूंगा बन जाता, वो पथरा जाते हैं कि उनको सारा वातावरण ही समझ में नहीं आता, तो सदा के लिए वो वंचित हो जाते हैं। तो बोझ किस पर चढ़ा? जिसने लॉ तोड़ा। ये बात है। बाबा हाँ, बाबा समझा, जो कहते हैं परी ले आई थी तो पंडा ही ले आता ना।
टीचर के ऊपर बहुत
अब पंडा गलत जाए, किसी मुसलमान को पंडा अपना हिंदू बना के धोती दाती पहना के किसी मंदिर में ले जाएगा, अब मुसलमानों की थिंकिंग और है, उनके विचार और हैं, तो वो क्या होगा? तो पंडे पे बोझ चढ़ेगा कि तू पाप एक ऐसे आत्मा को वहाँ ले आया। अब मान लो वो मांस खा के आया है तो उसकी स्मेल आएगी पर मंदिर वालों को तो पता तो लग जाएगा।
तभी बाबा कहते हैं कि बच्चे एक बात तुमको ध्यान पर रखनी है कि कभी भी ऐसा कार्य ना करो जो यज्ञ में विघ्न हो जाए, उसकी भी माफी नहीं है।
हाँ। वे बड़ी सूक्ष्म बात है, इसी को गुरु का निंदक कहा गया, मर्यादा पुरुषोत्तम। किसी भी मर्यादा को तोड़ना, आत्माएं तोड़ती रहती हैं। वो समझती हैं हम अपना कार्य ठीक कर रहे हैं, हम बड़े अनुभवी हैं, ये कर रहे हैं। बाबा कहता है लेकिन मेन काम ये है मर्यादा ना टूटे। अगर मर्यादा तोड़कर काम किया, ये इसी तरह है जैसे गवर्नमेंट के लॉज को कोई तोड़ करके किसी को रिश्वत देता है, कुछ कर लेता है। सड़क पर भी आप देखेंगे कई लोग ट्रैफिक रूल फॉलो नहीं करते, एक दिन क्या होता फिर।
फिर सारी ज़िंदगी भर का देना देना पड़ जाता है। फिर वो सोचते हैं कि मैं फॉलो करता तो आज हॉस्पिटल में ना होता।
बाबा ने कहा कि वायुमंडल को भी शुद्ध रखना यह आपका काम है और पुरुषार्थ करना है बेहद के बाप से बेहद सुख का वर्षा लेना।
हम्म। क्योंकि ये बेहद का वर्षा है, बेहद का बाप है, उसको समझेंगे फिर ये हद की चीज़ों से अपने आप छूट जाएंगे।
अपनी पढ़ाई में दो शब्दों का उपयोग, तीन शब्दों का उपयोग हम लोग प्रायः करते हैं।
हाँ।
एक है संन्यास, दूसरा है वैराग्य और तीसरा है उपराम।
हम्म। हम्म।
इन तीनों को थोड़ा स्पष्ट करेंगे।
अब वास्तव में तीनों शब्दों का ज्ञानयुक्त उपयोग भी हो सकता है और इसका गलत उपयोग भी हो सकता है। अब संन्यास जिसको कहा जाता है, संन्यास का अर्थ क्या होता है? संन्यास का अर्थ होता है विड्रॉ करना, समेटना। अगर कोई इस एंगल से देखता है कि अब एक टाइम होता है फैलाने का, एक टाइम होता है समेटने का। जब आत्मा परम धाम से आती है, शरीर धारण करती है, सतो प्रधान होती है, तो यहाँ आत्मरूप के बाद अपनी शक्तियों को फैलाती है। जैसे एक बीज पेड़ को फैलाता है। फिर एक दिन ऐसा आता है जब बीज सब, पेड़ सब, फल फूल सब कुछ दे चुका होता है, अब बिल्कुल खड़ा रहता है, उसकी आयु पूरी हो जाती है। उस वक़्त क्या होता है? सूखता है, पत्ते झड़ते हैं, फाइनली वो डेड हो जाता है। इसी प्रकार से जब सृष्टि में कलयुग के अंत का समय आता है तो भगवान बात है अब वापस जाने का समय है। तो अब आपको आसक्ति नहीं रखनी, यानी जो फैलाना था उसको अब आपने समेटना है। अच्छा, दूसरी बात क्या है कि आपने कहा वैराग। अब वैराग वृत्ति जो है, अब संन्यास का एक तो मतलब ये ले लेते हैं उल्टा कि सब कुछ छोड़ के अलग हो जाओ। नहीं, आपके जो लेने देने के हिसाब है, आपकी जो मानसिक आसक्तियाँ हैं, अगर वो रह गई, आप छोड़कर भी चले गए, वो आपको वापस खींचती रहेंगी। एक भी इंद्री की आसक्ति रह गई या एक भी कर्म का हिसाब रह गया तो आप वापस आ जाएंगे। शरीर भी छोड़ देंगे फिर भी आपको वहाँ जन्म लेना पड़ेगा। इसलिए बाबा कहता है वैराग। अब वैराग दो प्रकार का होता है, एक है हद का, एक है बेहद का। अब हद का वैराग भी आता है, जब कोई किसी, हम किसी को शमशान घाट में छोड़ने जाते हैं उस वक़्त हद का वैराग आता है।
देखो क्या रखा दुनिया में, कल तक ये चलता फिरता था, मेरा ये है मेरा ये है, आता है वो कितने समय चलता है, वो हद का वैराग है। एक है बेहद की वैराग वृत्ति, ये जानकर अच्छी चीज़ों का वैराग तो भगवान कराता ही नहीं, सतयुग में थोड़ी वैराग, जिसमें तुमों पर प्रधानता है, हम उसमें समझ रहे हैं हमें सुख मिलेगा, लेकिन उसमें दुख समाया हुआ है, भगवान उसका ज्ञान देता है, तब ऑटोमेटिकली बेहद की वैराग वृत्ति पैदा होती है कि ना तो मेरा ये शरीर, ना मेरी ये कलयुगी तमो प्रधान आत्मा, और इसके जो बाकी चीज़ें मुझे सुख नहीं देंगी, ये मेरे दुख के कारण है, इसलिए बेहद की वैराग वृत्ति कहते हैं। जब वो बेहद की वैराग वृत्ति आती है तो व्यक्ति सारी दुनिया से उपराम हो जाता है। उसको कहो कि चल ताजमहल देखा, चल सी साइड देखा, उसको ऐसे लगता है ये क्या बोल रहे हैं, क्योंकि वो उपराम हो चुका है। वो नई दुनिया देखता है, वो कहते हैं ये सब चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन सतो प्रधान हो तब अच्छी है।
धारणा के लिए है योग बल द्वारा विकर्मों के सब हिसाब किताब चुकतू कर आत्मा को शुद्ध और वायुमंडल को शांत बनाना है।
हाँ।
दूसरा है बाप की श्रीमत पर संपूर्ण पावन बनने की प्रतिज्ञा करनी है।
हम्म।
विकारों के वश होकर स्वर्ग की रचना में विघ्न रूप नहीं बनना है।
तो स्वर्ग को रचा जा रहा है, कम से कम उनको तो रचने दो।
वरदान है विशेषता के संस्कारों को अपनी नेचर बनाए, साधारणता को समाप्त करने वाले मर जीवा भाव। जैसे किसी की कोई भी नेचर होती है तो वह स्वतः ही अपना काम करती है, सोचना व करना नहीं पड़ता। ऐसे विशेषता के संस्कार भी नेचर बन जाए और हर एक के मुख से, मन से यही निकले कि इस विशेष आत्मा की नेचर ही विशेषता की है।
हम्म।
साधारण कर्म की समाप्ति हो जाए तब कहेंगे मर जीवा।
हम्म।
साधारणता से मर गए, विशेषता में जी रहे हैं। संकल्प में भी साधारणता न हो।
आज बाबा ने मर जीवा की बहुत ही शानदार परिभाषा की है कि मर जीवा काहे से मरे और काहे से जिए।
हम्म।
तो बाबा ने बहुत अच्छी बात हमको ध्यान में लाई है कि साधारणता से भी मरना है। ऑर्डिनरी लाइफ के ज़िंदगी जी रहे हैं, बाबा कहता है नहीं, ज़िंदगी बना रहे हैं हम, जीवन जीने के लिए नहीं मर जीवा बने, जीवन बनाने के लिए बने हैं। इसलिए वो क्या करना है कि विशेषता को अपनी नेचुरल नेचर बनाना है। हमारे संकल्प भी विशेष हों, हमारा एक्शन भी विशेष हो, तो साधारणता आप पे छूट जाएगी। तो साधारणता से मरना और विशेषता को धारण करके अपनी नेचर बनाना, ये है मर जीवा का अर्थ।
स्लोगन है, समर्थ आत्मा वह है जो किसी न किसी विधि से व्यर्थ को समाप्त कर दे।
ये भी बहुत ही शानदार डेफिनेशन है। समर्थ किसको कहेंगे? जिसके अंदर व्यर्थ ना हो। शक्तिशाली किसको कहेंगे? जिसके अंदर कमजोरी ना हो। तो मन की कमजोरी व्यर्थ संकल्पों से नापी जा सकती है।
ये थी बाबा की आज 31 मई 2017 की मुरली, जिसमें मीठे बाबा ने हम बच्चों को जो धारणाएं बताई हैं उस पर हमें स्थिर रहना है। बाबा की आज की मुरली से जो वरदान में बात आई है उसे हम होमवर्क में लेंगे। अपनी साधारणता को समाप्त करें और विशेषता को साकार रूप दें। विशेषता में जीना है, अपनी विशेषताओं की लिस्ट बनाएं। बाबा से मुझे कौन-कौन सी विशेषताएं उपलब्ध हुई हैं, इससे आपको खुशी भी होगी और नशा भी चढ़ेगा। ओम शांति।